कृषि और मृदा विभाग के शोध में एक ऐसी सब्जी पर सफलता मिली है जो न केवल खाने में स्वादिष्ट है बल्कि सेहत के लिए भी लाभकारी है। इस सब्जी की खेती कर किसान निःसंकोच रूप से मालामाल बन सकते हैं। सबसे खास बात यह है कि इसकी खेती बड़ी आसानी से की जा सकती है। इस सब्जी को सूरन गजेंद्र वन प्रजाति के नाम से जानते हैं। इस फसल को संपन्न करने के लिए न ही सिंचाई और न ही कोई खाद उर्वरक की आवश्यकता होती है। इसकी खेती छह महीने में संपन्न होती है। यह सूरन की गजेंद्र वन प्रजाति है। शोध में यह सूरन बिना खाद और उर्वरक का तैयार हुआ है, जिसका वजन लगभग साढ़े चार किलो तक है।
प्रोफेसर अशोक कुमार सिंह, यहाँ श्री मुरली मनोहर टाउन महाविद्यालय बलिया में कृषि रसायन एवं मृदा विज्ञान विभाग में लगभग अट्ठारह उन्नीस सालों से कार्यरत हैं और हम लोग कृषि एवं कृषि की तकनीकियों पर और उनके शिक्षा पे कार्य कर रहे हैं। ये जो महाविद्यालय परिसर में सूरन की जो खेती की गई है, ये सूरन गजेंद्र वन प्रजाति है और ये प्रजाति खाने के लिए बहुत अच्छी है। इसके जो कंद हैं, इनमें कोई खाने से गले में किसी प्रकार का चरपराहट और खुजली नहीं होती है। सूरन ऐसे भी जो बवासीर के पेशेंट हैं, उनके लिए रामबाण औषधि के रूप में जाना जाता है। और खेती की दृष्टि से देखा जाए तो 200 से 250 ग्राम के टुकड़े लगभग दो दो फीट की दूरी पर गड्ढे में छः इंच की गहराई में लगाए जाते हैं। लगाने का जो सबसे बढ़िया समय है वो है अप्रैल का समय, लगे जिनके पास सिंचाई का साधन है। अगर सिंचाई का साधन नहीं है तो जैसे पहली बरसात होती है उस समय लगा सकते हैं। और लगभग हमने जो देखा है, ये छः महीने की हमारी फसल है और इसमें हमारे पास अधिकतम जो कंद की साइज़ है वो साढ़े चार किलो तक है और बड़ा अच्छा उत्पादन मिलता है। एक हेक्टेयर से, मतलब एक हेक्टेयर से लगभग तीन सौ से चार सौ कुंटल सूरन पैदा हो सकता है। और बीज की जो मात्रा है वो बहुत ज़्यादा नहीं, एक हेक्टेयर में लगभग बीस से पच्चीस कुंटल बीज में हो जाता है। हम लोगों ने जो किया है ये बिना खाद और बिना किसी प्रकार के उर्वरक के इस्तेमाल से उत्पादन किया गया है। तो एक तरह से कह सकते हैं कि ये प्राकृतिक खेती से पैदा हुआ सूरन है। और सूरन एक ऐसी फसल है जिसको कोई जानवर चरता नहीं है, खाता नहीं है। बस एक समस्या इसमें आती है कि जो नदी और नाले के किनारे वाले क्षेत्र हैं उनमें थोड़ी सी साही जो है, जब ये अपने पकने की स्थिति में आता है इसका कंद, तो वो खाने लगती हैं। किसानों के लिए बहुत ही लाभदायक और फ़ायदेमंद फसल है। लोगों के लिए भी जब हरी सब्जियां उपलब्ध ना हों या हरी सब्जियां खाने से अगर मन उबे तो सूरन का सब्जी खा सकते हैं। बहुत अच्छा है ये।
Local18 के लिए बलिया से सनंदन उपाध्याय की रिपोर्ट।